हेलो दोस्तों, welcome to Real Chemistry concept capsule series और मैं आनंद ठक्कर आप सबको इस कंसेप्ट कैप्सूल सीरीज में स्वागत करता हूं। दोस्तों, बहुत सारे वीडियोस हमने कंसेप्ट कैप्सूल सीरीज के बनाए हैं, आप जाके चेक कर सकते हो हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर। ओके, तो आज हम क्या नया लेके आए कंसेप्ट कैप्सूल में? तो आज हम लेके आए थर्मोडायनेमिक चैप्टर में एक कंसेप्ट है enthalpy के बारे में। अब enthalpy क्या है, enthalpy को अलग से सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन डेल्टा एच या एच क्यों बोला जाता है, डेल्टा एच और एच हीट ही है तो क्यू भी तो हीट है, तो उसको अलग से डेल्टा एच या एच क्यों बताया, उसकी डेफिनेशन क्या हो सकती है, एक्चुअल थर्मोडायनेमिक या रियल मीनिंग ऑफ enthalpy क्या है, ये सब अब आज हम लेक्चर के अंदर देखने वाले हैं। और लास्ट में हम एक उसी की कंसेप्ट के ऊपर बना हुआ एक एमसीक्यू भी सॉल्व करेंगे जो neet या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए जरूरी है। आइए देखते हैं दोस्तों enthalpy क्या है। दोस्तों enthalpy वर्ड हमने इंट्रोड्यूस किया थर्मोडायनेमिक में कब, कौन सी सिचुएशन या कौन सी कंडीशन में, ये समझ लोगे पूरी चीज हाथ में आ जाएगी। ओके, चलो देखते हैं। First of all, first law of thermodynamic के अनुसार हमारा फॉर्मूला बनता है delta U is equal to Q plus W. Okay, तो अब इस फॉर्मूला के अंदर अगर मैं ऐसा सोचूं कि Q is equal to delta U minus W लिख सकते हैं, हाँ या ना? हाँ लिख सकते हैं। तो अभी इसको थोड़ी देर के लिए यहां पे समझना। अब मैं यहां पे स्विच करता हूं कि व्हाट इज enthalpy. ओके, तो enthalpy का फॉर्मूला क्या है? तो basic formula H is equal to U plus PV. Okay, अब इसको हम थोड़ा एनालाइज करते हैं। H का मतलब क्या है? एनर्जी, या H का मतलब क्या है? enthalpy, या तो हम इसको बोलते हैं भाई एनर्जी। ओके सर, ये तो पता है हमें, आगे कुछ तो बताते हैं, तो इसको हम एनर्जी बोलेंगे। U क्या है दोस्तों? internal energy, राइट? तो ये है internal energy, यानी ये भी तो है एनर्जी। अब जो चीज समझ में नहीं आती वो ये है P इंटू वी। अब P इंटू वी है क्या? तो प्रेशर एंड volume को चेंज करने से आपको सिस्टम में वर्क डन मिलता है। यानी अगर मैं volume को कांस्टेंट करूं और प्रेशर वेरिएबल रखूं, या volume, अ, प्रेशर को कांस्टेंट करते हुए volume को चेंज करूं, तो आपको मिलेगा वर्क डन। तो ये वर्क डन है दोस्तों, ये क्या है? P into V, mechanical work done. तो ये है दोस्तों वर्क डन। ओके, तो अब इसका सीधा सीधा मतलब ये बनता है कि अगर कोई सिस्टम है इस सिस्टम के अंदर मैं कोई एनर्जी डालता हूं, क्या डालता हूं दोस्तों? सिस्टम के अंदर कोई एनर्जी डालता हूं, तो वो एनर्जी जो हमने अंदर ऐड की है वो इस सिस्टम के अंदर जाएगी और कुछ का करेगी वर्क और कुछ का होगा internal energy में चेंज। तो ये एनर्जी और ये एनर्जी दोनों को हम ऐड करेंगे तो हमें एंटर्ड एनर्जी मिल जाएगी। सही है और नो? हाँ या ना? फिर इतना पहले समझ लीजिए, मैं धीरे धीरे कॉन्सेप्ट के ऊपर आ रहा हूं। ओके, तो एनर्जी जो एंटर हुई है वो एनर्जी सपोज 25 जूल है, उसका वर्क डन और उसका internal energy दोनों में इसका हिस्सेदारी होती है। जो भी 25 जूल सिस्टम के अंदर गई, सिस्टम में से वर्क डन हुआ, हालांकि वर्क डन नेगेटिव होता है, वो साइन कन्वेक्शन है, मैं सिर्फ यहां पे मोड मैग्नीट्यूड ऑफ वर्क की बात करता हूं। ओके, और ये internal energy, तो ये is equal to this plus this, इसको हम बोलेंगे यू और इसको हम बोलेंगे डब्ल्यू, यानी इस वाले फॉर्मूला में वर्क को मैं क्या बोलता हूं, पी इंटू we, और ये एंटर्ड एनर्जी जो है उसको हमने बताया एच। क्या बताया एंटर्ड एनर्जी को? एच। तो सर यहां पे एच क्यों बताया? हमने फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics में तो ऑलरेडी पढ़ के रखा है Q is equal to delta U minus W, right, यही तो पढ़ा है। ओके, समझाता हूं कौन सी सिचुएशन में ये है। ओके, एक, एक और बार इसको जरा समझते हैं। देखो जरा, ये है सिस्टम। सिस्टम के अंदर जो भी मैं हीट को एंटर कराता हूं दोस्तों, हीट को मैं एंटर कराता हूं, तो अगर मैं कांस्टेंट pressure रख के, क्या कांस्टेंट pressure रख के अगर मैं हीट को एंटर कराता हूं तो क्या होता है? तो अगर मैं pressure एंटर करता हूं तो ये एंटर्ड हीट जो है, अगर एंटर्ड हीट जो है उसके जरिए दोनों चीजें यहां पे होगी, यानी कि, अ, उसके जरिए internal energy में भी चेंज मिलेगा और वर्क डन भी होगा। क्या होगा? Work done. तो देखो क्या होता है, डेल्टा इंटू पीवी। क्या होता है? Delta into PV. अब डेल्टा इंटू पीवी का मतलब क्या है? डेल्टा इंटू पीवी का मतलब है पी डेल्टा वी, यानी मैंने पी को कांस्टेंट किया, वी के ऊपर वेरिएबल लगाया, plus V delta P, right, plus V delta P. लेकिन जब मैंने हीट एंटर किया तो मैंने कौन सी कंडीशन अप्लाई किया? क्यू पी। ये सबस्क्रिप्ट में पी का मतलब क्या है? Pressure constant. क्या मतलब है इसका? Pressure क्या रखा दिया हमने? Pressure को कांस्टेंट लगा दिया। क्या लगा दिया? Pressure को कांस्टेंट लगा दिया। तो pressure कांस्टेंट रखते हुए अगर मैं ये हीट एंटर करवाता हूं तो pressure तो कांस्टेंट है। तो अब हमारा फॉर्मूला क्या बन गया कि एंटर्ड हीट यानी कि QP Is equal to delta U plus P delta V. से यस और नो, क्या बन गया? क्योंकि ये तो जीरो हो गया ना, pressure कांस्टेंट है तो डेल्टा पी जीरो। तो अब उस सिचुएशन में जब pressure कांस्टेंट होता है और हम हीट को एंटर कराते हैं तो वो वाली हीट का नाम दिया हुआ है delta H is equal to delta U plus P delta V. समझ में आई बात? तो ये डेल्टा एच कब बोलेंगे हीट को? जब pressure को कांस्टेंट किया है तब, राइट? अगर मैं volume को कांस्टेंट करके देखूं तो, तो इस वाले में देखो मैंने ऑलरेडी बताया कि P इंटू we में दो सिचुएशन हो सकती है, या तो pressure कांस्टेंट या तो volume कांस्टेंट। अगर मैं volume कांस्टेंट करके आपको बताऊं तो क्या होगा, देखिए जरा फिर से एक बार सिस्टम लीजिए, थोड़ा गहराई से समझिए दोस्तों। इसके अंदर मैंने हीट अप्लाई किया, Q ही बोलेंगे, लेकिन इस बार volume को कांस्टेंट रखेंगे तो भी हीट एंटर होगी, तो उसके जरिए internal energy में तो चेंज जो आने वाला है वो आएगा, राइट? और उसको हम बोलेंगे डेल्टा यू। बट यहां पे आपको वर्क डन नहीं मिलेगा। क्या नहीं मिलेगा? वर्क डन नहीं मिलेगा। ओके, तो वर्क डन क्या हो गया? जीरो, क्योंकि वर्क डन का मतलब क्या? P delta V, तो डेल्टा वी जीरो हो जाएगा क्योंकि volume कांस्टेंट है। तो अब क्या सिचुएशन आई? Q V is equal to delta U plus, ये तो जीरो हो गया, तो क्यू वी का मतलब हम समझेंगे delta U and Q P का मतलब हम समझेंगे डेल्टा एच। यानी कि बेसिकली बात यह है कि जब हम हीट को एंटर कराते हैं, अगर मैं pressure को कांस्टेंट कर देता हूं, क्या कांस्टेंट कर देता हूं? Pressure को कांस्टेंट कर देता हूं, तो मुझे मिलेगा डेल्टा यू, यहां पे साइन कन्वेक्शन आएगा तो यहां पे माइनस माइनस डब्ल्यू यानी प्लस हो जाएगा, तो delta U delta U plus W, right. अच्छा मैं बताऊं कि क्यूपी को हम क्या बोलेंगे? Enthalpy. एच यू चेंज को हटा देते हैं तो क्या आ जाएगा? यू, और डेल्टा वी, अ, डब्ल्यू को हम क्या बोलते थे? पीवी। तो यही तो हमारी बेसिक डेफिनेशन है दोस्तों कि entered heat is must be equal to the internal energy and उस उस एंटर्ड हीट की वजह से कितना वर्क डन होता है, इन सबको हम एंटर करेंगे, ऐड करेंगे, सॉरी ऐड करेंगे तो हमें एच मिल ही जाएगा। और इस एच में हम जानते हैं कि इसका एब्सोल्यूट वैल्यू नहीं मिल सकता क्योंकि internal energy का एब्सोल्यूट वैल्यू नहीं मिल सकता। So that's why delta H is equal to delta U plus, अब यहां पे दो कैटेगरी है, delta into bracket PV, right. तो delta H is equal to delta U plus P delta V plus V delta P.
बट हमें क्या रखना है, क्या रखना है? कांस्टेंट pressure रखना है। जब हम कांस्टेंट pressure रखेंगे तभी हम इस Q P को क्या बोल सकते हैं? enthalpy. तो ये तो जीरो हो जाएगा, तो delta H is equal to delta U plus P delta V। ये क्या है दोस्तों? वर्क। ये क्या है? Internal energy. और ये एंटर्ड हीट। तो एंटर्ड हीट जब भी सिस्टम में जाती है तो दो हिस्सों में बंटती है। एक स्पेसिफिक हिस्सा internal energy को लिफ्ट कराने में यूज होता है और दूसरा वर्क डन में। अगर वर्क डन पॉजिटिव है, जीरो नहीं है, तो वर्क डन में जाएगा। तो इन दोनों का समेशन जो होगा, अगर कांस्टेंट pressure रखा है तो इसको हम बोलेंगे डेल्टा एच, यानी enthalpy तभी हम बोल सकते हैं जब हीट कांस्टेंट pressure पे सिस्टम के अंदर एंटर हुई है। तो अगर कांस्टेंट volume पे एंटर हुआ है तो सिचुएशन ऐसी बन जाएगी, कांस्टेंट volume तो डेल्टा यू, राइट। समझ में आया दोस्तों? ओके, अब इसी कॉन्सेप्ट के ऊपर से neet में पूछे जा सके ऐसा एक क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं, राइट। चलो डिस्कस करते हैं। ये है वो क्वेश्चन। क्वेश्चन में क्या लिखा है जरा मैं समझा देता हूं, क्वेश्चन को पढ़ लेता हूं, देखिए जरा। One mole of an ideal gas undergo a change of the state 2 ATM 3 litre है, वहां से स्टेट चेंज करते 2 ATM 7 लीटर हो रहा है, यानी यहां पे pressure एंड volume दोनों वेरिएबल बताया गया है, right right. With the change in internal energy, internal energy का चेंज भी हमारे पास है, that is 30 litre ATM. The change in enthalpy of the process is in term of litre ATM में ही आंसर पूछा है। तो सीधी सी बात है, हमारा फॉर्मूला है delta H is equal to delta H is equal to delta U plus delta into bracket PV. समझ में आया कहां से आया? अच्छा देखो एक बार और समझा देते हैं कैसे है, कैसे आया। enthalpy की बेसिक डेफिनेशन ये है कि H हम तभी बोल सकते हैं, देखो जरा, तो H is equal to U plus PV, right. तो अब delta H is equal to delta U plus delta into bracket PV. ये क्या है दोस्तों? वर्क डन। ये क्या है? Internal energy. ये इसका समेशन। वर्क डन और internal energy को ऐड कर देंगे, जब जो एनर्जी मिलेगी उसी को हम बोलेंगे enthalpy. लेकिन internal energy का हम एब्सोल्यूट वैल्यू नहीं मेजर कर सकते, दैट्स वाई इसका भी एब्सोल्यूट वैल्यू नहीं मिल सकता, तो हम चेंज अप्लाई कर रहे हैं, राइट। तो डेल्टा एच का मतलब enthalpy चेंज, डेल्टा यू हमारे पास है 30 लीटर एटीएम, ओके, यूनिट साथ में लिखते हैं। अब देखो डेल्टा अप्लाई करना है तो हम डायरेक्टली अप्लाई कर लेते हैं, इस तरीके से अप्लाई होगा P two V two minus P one V one, क्योंकि दोनों चीज वेरिएबल है। कैसे पता चला कि यहाँ पे भी प्रेशर है, ये भी प्रेशर भी चेंज हो रहा है, volume भी चेंज हो रहा है, राइट। अच्छा, तो 30 plus P two V two, pressure, volume ये है टू इंटू सेवन यानी कि 14 माइनस टू इंटू सिक्स यानी कि, uh, two into three is equal to six. तो ये आंसर होगा 30 प्लस 8 यानी कि 38 litre ATM. Okay, your option B, right. आशा करता हूं दोस्तों आपको मेरा लैंग्वेज समझ में आ रहा है और मैं जो पढ़ा रहा हूं उसमें आपको मजा आ रहा है, तो प्लीज प्लीज कमेंट कीजिए और मैं हर बार एक कॉन्सेप्ट और एक एमसीक्यू लेके आपके सामने उपस्थित होता रहूंगा। Please, okay, thank you very much, thank you.